तो iqoo Z7 Pro finally launch होने वाला है और जैसे ही देख सकते पोस्टर आ चुका है मन्दा phone confirm launch होगा आवस्ट माइने पे वैसे इस smartphone के उपर full specification वाला वीडियो मैं सुभाई अपलोड कर देता लेकिन आप लोग की प्यार और सपोर्ट की वज़ा से टेक्नो वालों ने प्रोबाबली मुझे फाइनल थोड़ा से रिकोगनाइस किया और उन लोगों ने जो टेक्नो वाफा फाइब आने वाला है ना उसका जो launch event उसका फास्ट टीजर के लिए इनवाइट किया था तो दो पार पे वोबाल इमेंड मैंने अटेंड किया था लेक आप ग्याजरो चैनल पे नहीं है और ऐसे ही टेक रिलेटेड वीडियो डेली देखना चाहते तो ग्याजरो चैनल को सबस्क्रिक करना बिल्कुली मत भूलिएगा तो पहले तो बात करेंगी स्मार्टफोन की डिजाइन के बार में तो जैसे की देख सकते इसके पीछे का ज प्लास्टिक का डिस्प्ले में आपको मिलेगा 6.78 इंच, FHD+, 120Hz, Card Super AMOLED डिस्प्ले जिसके साथ 300Hz का टास्क सम्मिलिंग रेट, 1200Hz का इंस्टेंट टास्क सम्मिलिंग रेट, 300 NITS का ब्राइटनेस, 20-9 aspect ratio, 93% screen to body ratio और डिस्प्ले के प्रोटेक्शन में आपको मिलेगा Dimensity 7200 प्रोसेसर जोके एक मैं कॉन्फरम्ड हो चुका है और अगर आप सोचे रेकिए बेकार प्रोसेसर है तो थोरा वीडियो के आंतक वेट करना मैं आपको प्रोपर प्रूप दिखा दूँगा और इसके साथ आपको IQ तरफ साने बले एक आच्छा का सा कूलिंग सिस्टे आपको मिलेगा आट एक्सो आटाइस जीबी और टूल टूफिटी जीबी रैम का कॉलिटी ए एल्पी डी डी और फाइब मेमोरी में आपको मिलेगा इंवेपेस 3.1 और उसके साथ कोई भी डेडिकेडेट स्टीकार स्लोट ने बैटरी में आपको मिलेगा 500 इमेज बैटरी 66 वाट का चारजर और उसके साथ है USB Type-C का कनेक्टिविटी इसके बादर में इस कुछ बाकी फीचर की बाद में बात करें तो आपको से मिलेगा एंडर 13 आउट आप दा बॉक्स कोई भी 3.5 जैक ने डूएल स्पीकर और उसके साथ होगा अंडर डिस्प्रे फिंगर पे से ज्यादा चांस है और अगर हम इसके प्राइस के बात करें तो एक चीज़ नोटिस कीजिए इससे पहले आपने जब भी मुझे पूछा था कि 25,000 पे सबसे बेस्ट और गीमिंग स्मार्पोन कौन सा है हर बन मैंने जबाब दिया था आइको नियो 6 लेकिन अगर आप भी करन परिया उसका प्राइस होगा 26,000 रूपाय तो अभी हर बीडियो सा देखेंगे कि आप 25,000 के प्राइस कोन में जो आइको का स्मार्पोन सबसे बेस्ट होगा या फिर इससे बीटर दूसरा कोई जो देखिए जैसे कि आज की दिन में अगर आप 30,000 मतलब 30 से 35,000 रूबिस का परियुकर अंधाब नैंना 25,000 रवाल है तो 5,000 न यूकर आपको मिले गा One不到 Nord C3 और 25 रे आपको मिले गा Ico Z7 Pro तो इसलिए अगर मां नौर्ट के साथ कॉमपेर करते लिठीब के मामले में 9 डाउड्र कॉ बेस्ट क्यूंकि कार्व डीस्प्लेड यपेस के आप freshmen को मिलेगा प्रोबाबली तीन साल पहले लॉंच हुआ था तीसका मदब उसका जो CPU आर्किटेक्ट्चर बहुत पूराना मतब 6 नानोमीटर और उसका जो CPU कोर बहुत पूराना मतब कोटेक्स देटी एट कोर येकिन उसी जगा पे डायमेंसिटी 7200 अभी अभी लॉंच हुआ नया आर्किटेक्ट्चर मतब चार नानोमीटर अर्किटेक्ट्चर नया सीप्यू ओन्तर से स्विलाथ और कोले से सिरे सिरीज का को आपको मिलेगा इसका मतब्द्द्द्द dcpu नामीतर सही मांबले में बैटर और अगर मुझाम ग्राफिस करके बाद में बात करें उस मामले में obviously snapdragon थोड़ा बेटर लेकिन diversity भी उतना पीछे नहीं है तो इसका वंदर CPU के मामले में no doubt Ico बेटर और ये चीज़ आपको मालूमें Ico का जो cooling system पो generally बाकी ब्रांग के मुकबली बेटर रहता है तो इसलिए CPU department में no doubt Ico बेटर भेरीन के बाब ले में Ico बेटर क्योंके Ico पे आपको मिलेगा LPDDR5 और UPSC1-1 दोनों का combination लेकि no doubt पे आपको दोनों का combination नहीं मिलेगा उसके साथ battery दोनों पे सेम charger actually not better क्योंके 80W का charger Ico पे आपको मिलेगा 66W का charger इसके लिए अडियो सिस्टेम दोनों पे एक्जाक्री सेम तो मुझे देखे वीडियो का करें में एक्जिस करना चाहूंगा अगर आभी मेरा करनेली बजेट है 25,000 रुपए अगर मैं चाहता हूं कि कोई ऐसा smartphone जो की 25,000 के अंदर मुझे मिल जाए वो भी कार्ब डिस्प्ले बाला गेमिंग फीचर के साथ तो मैं no doubt Ico Z7 Pro की चूस करना चाहूंगा तो भी आप मुझे कमसे जरू बताना है कि Ico का ए जो स्मार्पोन एक्जाक्ट इस स्पेसिलिशन के साथ जो लांच होने बाला है तो कि आप इस प POSITIVE, BE POSITIVE, THANK YOU